हेलो स्टूडेंट्स, मैं Aziz Bohra आप सभी का apna wala यूट्यूब चैनल में स्वागत करता हूं। इस वीडियो से और यूट्यूब से मेरी जो भी अर्निंग होगी या जो अर्निंग हो रही है उसका 10% गरीब बच्चों को फ्री एजुकेशन प्रोवाइड करने में किया जाएगा, तो सपोर्ट करते रहिए। तो आज हम 11th class physics chapter number 6 work energy and power का टॉपिक पढ़ेंगे, various form of energy. ये टॉपिक हमने पिछली वीडियो में स्टार्ट कर दिया था, उसमें हमने दो टॉपिक्स पढ़े थे वेरियस फॉर्म्स में, हीट एंड केमिकल एनर्जी। आज इसमें के तीन सब टॉपिक्स पढ़ना है हमें, electrical energy, the equivalent mass and equivalence of mass and energy and nuclear energy. तो इस टॉपिक को मैं बहुत ही अच्छे से, बहुत ही ईजी वे में एक्सप्लेन करने वाला हूँ, इसलिए इस वीडियो को पूरा देखिएगा। और अगर अभी तक आप लोगों ने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन को भी प्रेस कर लीजिएगा ताकि नए वीडियोस की नोटिफिकेशन आपको समय पर मिलते रहे। और अगर ये वीडियो पसंद आए तो लाइक कर दीजिएगा और अपने दोस्तों के साथ भी शेयर ज़रूर कर दीजिएगा। और अगर पसंद ना आए तो डिसलाइक कर दीजिएगा, लेकिन डिसलाइक कब करिएगा, जब पूरी वीडियो देखने के बाद पसंद ना आए तो लाइक और डिसलाइक का फैसला वीडियो देखने के बाद लीजिएगा। तो इसमें पहला तो हमारा थर्ड जो हमारा टॉपिक है वो क्या है, electrical energy. तो देखो, हमें पता है कि जब करंट फ्लो होता है तभी बल्ब ग्लो करता है, जो फैन है वो रोटेट करता है, पता है ना। जब हम स्विच ऑन करते हैं तो करंट फ्लो होता है, करंट फ्लो होता है तो हमारा जो फैन है वो रोटेट करता है, बल्ब ग्लो करता है, जो बेल्स है वो रिंग होती है। तो बिना करंट के ये सभी चीज़ें नहीं चल पा सकती। तो जो चार्जेस है करंट से, उसके बारे में बहुत सारे लॉज गिवन है हमें, चार्जेस के अट्रैक्शंस के बारे में, करंट्स के बारे में, जो हम टेंथ क्लास में पढ़ चुके हैं और ट्वेल्थ क्लास में और डिटेल में पढ़ेंगे। तो जो करंट में जो एनर्जी है, इलेक्ट उस या यूँ कहें इलेक्ट्रिकल करंट की वजह से जो एनर्जी मिलती है, उस एनर्जी को ही हम क्या कहते हैं, electrical energy. इलेक्ट्रिकल करंट में जो एक एनर्जी एसोसिएट होती है, उस एनर्जी की वजह से तो क्या हो रहा है, हमारा फैन रोटेट हो रहा है, हमारा बल्ब ग्लो कर रहा है। तो करंट से जो एनर्जी एसोसिएट होती है उस एनर्जी को ही हम क्या कहते हैं, electrical energy. और जो अर्बन इंडियन होता है वो डेली 200 जूल एनर्जी का यूज़ कंजम्पशन करता है, डेली 200 जूल एनर्जी यूज़ करता है। अर्बन इंडियन, कोई सिटी में रहने वाला कोई इंडियन है वो डेली, हर सिटी में रहने वाला इंडियन डेली अप्रोक्सीमेट 200 जूल एनर्जी की नीड उसे होती है, इतनी एनर्जी का वो यूज़ करता है। फिर उसके बाद अगला टॉपिक है the equivalence of mass and energy. तो इसमें क्या कहता है कि नाइनटीन्थ सेंचुरी के एंड तक, नाइनटीन्थ सेंचुरी के एंड तक ऐसा समझा जाता था कि हम एनर्जी को ना तो क्रिएट कर सकते हैं, या यूँ कहे एनर्जी नहीं, हम मास को ना तो क्रिएट कर सकते हैं ना तो डिस्ट्रॉय कर सकते हैं। जितनी भी केमिकल रिएक्शन होती है या मॉलिक्यूलर रिएक्शन किसी भी टाइप का, जितना भी जो भी कुछ भी जितना भी हमें physics में केमिस्ट्री में पढ़ा पढ़ते थे, जब तक नाइनटीन सेंचुरी के एंड तक जितना भी पता था उसके अकॉर्डिंग क्या था अजम्पशन कि मास को ना तो क्रिएट कर सकते हैं ना तो डिस्ट्रॉय कर सकते हैं। लेकिन जो अल्बर्ट आइंस्टीन नाम के साइंटिस्ट थे उन्होंने एक रिलेशन दिया बिटवीन मास एंड एनर्जी। वो रिलेशन क्या है? E is equal to M C square. क्या रिलेशन दिया अल्बर्ट आइंस्टाइन नाम के साइंटिस्ट ने? E is equal to M C square where E is energy, M is mass and C is speed of light in vacuum. C is speed of light in vacuum and value of C is equal to 3 into 10 to the power 8 meter per second. जो लाइट की स्पीड है किसमें? वैक्यूम में कितनी होती है? 3 into ten to the power 8 metre per second. ठीक है, तो हमने क्या कहा कि पहले तक तो ये कंसिडर करके रखा था कि मास को ना तो क्रिएट कर सकते हैं ना तो डिस्ट्रॉय कर सकते हैं। फिर अल्बर्ट आइंस्टाइन ने क्या कहा कि मास और एनर्जी में एक रिलेशन होता है। क्या रिलेशन है वो? E is equal to M C square. मतलब अगर हमारे पास कोई ऑब्जेक्ट है जिसका मास कितना है वन के जी, कोई ऑब्जेक्ट है उसका मास कितना है वन के जी, और उस मास को हम पूरा के पूरा किसमें कन्वर्ट कर दे, अगर एनर्जी में कन्वर्ट कर दे तो उससे हमें कितनी एनर्जी मिलेगी वह इस इक्वेशन से हम बता सकते हैं। तो देखो E as it is, mass, mass कितना है अगर ऑब्जेक्ट का वन के जी, तो एम की स्पेस पर मैंने लिख दिया वन, सी, सी की वैल्यू कितनी है three into ten to the power eight, और सी का होल स्क्वायर है तो यहाँ मैंने लगा दिया होल स्क्वायर। तो ये थ्री का स्क्वायर कितना हो जाएगा नाइन, थ्री का स्क्वायर थ्री थ्री ज़ा नाइन, और टेन की पावर एट और उसकी पावर एट, तो पावर की पावर का क्या होता है मल्टीप्लिकेशन। टेंथ में पढ़ा है ना, टेंथ और नाइन्थ में पावर की पावर का क्या होता है मल्टीप्लिकेशन। तो एट टू ज़ा सिक्सटीन, तो ये हो जाएगा सिक्सटीन जूल, और वन में मल्टीप्लाई करेंगे तो वही वैल्यू आएगी। तो मतलब अगर हमारे पास कोई ऑब्जेक्ट है और उसका मास कितना है वन के जी, और उस वन के जी मास को अगर हम पूरा के पूरा किसमें कन्वर्ट कर दे, एनर्जी में कन्वर्ट कर दे हंड्रेड परसेंट, अब ठीक है, तो हंड्रेड परसेंट अगर एनर्जी में कन्वर्ट कर दे तो हमें कितनी एनर्जी मिलेगी, nine into ten to the power sixteen joule energy मिलेगी। इसका मतलब हमें अप्रोक्सीमेट थ्री थाउजेंड मेगावाट एनर्जी मिलेगी। ये इतनी एनर्जी है कि जो एक पावर स्टेशन, जो इलेक्ट्रिसिटी या किसी भी टाइप का जो पावर स्टेशन एक साल में जितनी एनर्जी या जितनी इलेक्ट्रिसिटी जितनी एनर्जी क्रिएट करता है उसके इक्वल है। मतलब सिर्फ और सिर्फ एक के जी मास से हम इतनी एनर्जी क्रिएट कर सकते हैं अगर उसको पूरी तरीके से एनर्जी में कन्वर्ट कर दे। और ये इतनी एनर्जी है कि अगर हम एक के जी मास को, एक किलोग्राम मास को पूरी तरीके से एनर्जी में कन्वर्ट कर दे तो उससे जो हमें एनर्जी मिलेगी उससे दिल्ली जैसे सिटी को हम सिक्स मंथ तक इलेक्ट्रिसिटी प्रोवाइड कर सकते हैं। मतलब ये अगर ये मार्कर है, इसका मास वन के जी है और इसका पूरे के पूरे मास को अगर मैं एनर्जी में कन्वर्ट कर दूँ तो हमें इतनी एनर्जी मिलेगी कि दिल्ली जैसे सिटी को भी सिक्स मंथ तक उस एनर्जी से इलेक्ट्रिसिटी सप्लाई हो जाएगा। लेकिन हम किसी भी अभी तक हमारे पास कोई ऐसी टेक्नोलॉजी नहीं है कि जिससे हम किसी भी ऑब्जेक्ट के 100% मास को किस में कन्वर्ट कर दे, एनर्जी में कन्वर्ट कर दे। फिर उसके बाद जो मोस्ट इम्पोर्टेंट है वो क्या है, हमारी nuclear energy. तो nuclear energy क्या कहती है कि देखो हमारे हमारे द्वारा बनाए गए जो सबसे डिस्ट्रक्टिव वेपन्स है वो क्या है, न्यूक्लियर वेपन। उसमें एक होता है फ्यूज़न और एक में होता है फिजन। ये न्यूक्लियर जो न्यूक्लियस होते हैं, न्यूक्लियस का एक में होता है जिसमें न्यूक्लियस मिलते हैं और एक में न्यूक्लियस टूटता है। तो ये कैसे Work करते हैं, तो जो न्यूक्लियर फिजन है, न्यूक्लियर फ्यूज़न है, दो टाइप से, एक है न्यूक्लियर फिजन और एक न्यूक्लियर फ्यूज़न। तो उसमें बहुत ज़्यादा एनर्जी रिलीज़ होती है और जो हमारे न्यूक्लियर वेपन्स है वो इसी फ्यूज़न और फिजन पर बेस्ड है। और जो हमारा सन है, सन से जिससे हमें एनर्जी मिलती है, अगर सन नहीं रहे तो हमें पता नहीं हम ज़िंदा भी नहीं रह पाएंगे। तो सन से जो मोस्ट इम्पोर्टेंट एनर्जी हमें प्रोवाइड करता है उसमें भी क्या होता है, न्यूक्लियर फ्यूज़न की रिएक्शन होती है। तो सन के अंदर क्या होता है कि फोर हाइड्रोजन के एटम, कितने एटम, फोर हाइड्रोजन एटम फ्यूज़ होके, मतलब एक दूसरे से कंबाइंड होके क्या बनाते हैं, एक हीलियम का एटम बनाते हैं। फोर हाइड्रोजन एटम कंबाइंड होके क्या बनाया, एक हीलियम का एटम। तो सपोज करो इस हाइड्रोजन का मास है वन के जी, इसका भी मास वन के जी, वन के जी, वन के जी, इतना नहीं होता है, कंसिडर कर लो कि इन सभी का मास कितना है वन के जी। तो इन सभी के मिलने से जो हीलियम बना उसका भी मास कितना होना था वन के जी, लेकिन उसका मास वन के जी ना होते हुए उससे थोड़ा सभी का मिलने से मास कितना होना था फोर के जी। वन प्लस वन प्लस वन कितना हुआ फोर के जी। तो इसका हीलियम का मास भी कितना होना था फोर के जी, लेकिन फोर के जी नहीं रहेगा, उससे कुछ कम रहेगा। हमने कंसिडर कर लिया कितना है थ्री के जी। तो वन के जी मास कहाँ गया, तो वो वन के जी मास एनर्जी में कन्वर्ट हो गया। वो वन के जी मास किस में कन्वर्ट हुआ, एनर्जी में कन्वर्ट हुआ, और वहीं से सन को एनर्जी मिलती है, सन हमें एनर्जी प्रोवाइड करता है। तो सन में कौन सी रिएक्शन होती है, न्यूक्लियर फ्यूज़न। सन में क्या होता है, न्यूक्लियर फ्यूज़न। फ्यूज़न में क्या होता है कि एटम्स एक दूसरे में फ्यूज़ होते हैं, मतलब एक दूसरे से जुड़ जाते हैं। जब एटम्स एक दूसरे से जुड़ते हैं तो ये जो रिएक्टेंट्स है इसका टोटल मास प्रोडक्ट के मास से ज़्यादा होता है, या यूँ कहे प्रोडक्ट का मास कम रहेगा। प्रोडक्ट का मास कम रहेगा, किससे कम रहेगा, रिएक्टेंट के मास से कम रहेगा। क्या कहा हमने, जल्दी से बताओ, किसका मास कम रहेगा, प्रोडक्ट का मास कम रहेगा। किससे कम रहेगा, रिएक्टेंट के मास से कम। तो वो जो मास है वो कहाँ गया, तो वो एनर्जी के फॉर्म में कन्वर्ट हो गया। इसी टाइप से एक होता है न्यूक्लियर फिजन।
न्यूक्लियर फिजन में क्या होता है कि इसमें क्या थे, हेवी न्यूक्लियाई कंबाइंड होके फ्यूज होके क्या बनाया एक, या लाइटर न्यूक्लियाई कंबाइंड होके क्या बनाए, हेवी न्यूक्लियस। बहुत सारे हमारे पास क्या थे, लाइटर न्यूक्लियस थे, एक छोटा बहुत ये लाइट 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 लाइट, ये बहुत हल्के हल्के न्यूक्लियस थे, उन सभी को कंबाइन करके हमने क्या बनाया, एक हेवी न्यूक्लियस बनाया। तो इसमें बहुत सारी एनर्जी क्या हो गई, रिलीज हो गई। अब जो फिजन है, फिजन में क्या होता है, हमारे पास एक हेवी न्यूक्लियस पहले से था। सपोज करो हमने ले लिया यूरेनियम 235, क्या लिया हमने, एक यूरेनियम 235, ये है हमारे पास एक न्यूक्लियस। ये न्यूक्लियस फ्यूज हो जाएगा, फिजन होगा किसमें, दो लाइटर न्यूक्लियाई में। न्यूक्लियाई क्या है, न्यूक्लियस का प्लूरल। न्यूक्लियाई क्या है, न्यूक्लियस का प्लूरल। न्यूक्लियस मतलब अगर एक न्यूक्लियस है तो हम कहेंगे उसको न्यूक्लियस, और बहुत सारे न्यूक्लियस है तो उसे हम क्या कहते हैं, न्यूक्लियाई। अगर बहुत सारे न्यूक्लियस है तो उसे हम क्या कहते हैं, न्यूक्लियाई। तो देखो हमने क्या कहा, हमने कहा कि एक हमारे पास हेवी न्यूक्लियस था, वो किसमें टूट गया, दो लाइटर न्यूक्लियाई में टूट गया। तो सपोज करो इसका मास है कितना, फोर के जी, तो इन दोनों का मास मिलकर कितना होना था, फोर के जी। लेकिन सपोज करो इसका मास है वन पॉइंट फाइव के जी, इसका मास भी है वन पॉइंट फाइव के जी, तो one point five plus one point five कितना हो गया, थ्री के जी। तो वन के जी मास कहाँ गया, वन के जी मास कहाँ गया, तो वो वन के जी मास किस फॉर्म में कन्वर्ट हो गया, एनर्जी के फॉर्म में कन्वर्ट हो गया। तो हमारे जो न्यूक्लियर पावर प्लांट होते हैं, जो न्यूक्लियर पावर प्लांट होते हैं जिससे हम electrical energy बनाते हैं, प्रोड्यूस करते हैं, वहाँ पर क्या होता है, न्यूक्लियर फिजन होता है। वो न्यूक्लियर फिजन कैसा होता है, कंट्रोल्ड न्यूक्लियर फिजन, कि उसको हम थोड़ा सा कंट्रोल्ड वे में फिजन कराते हैं, ठीक है। फिर उसके बाद जो बॉम्ब्स होते हैं, न्यूक्लियर बॉम्ब्स, उसमें भी फिजन होता है, लेकिन वो अनकंट्रोल्ड फिजन है। वो कैसा फिजन है, अनकंट्रोल्ड न्यूक्लियर फिजन। तो न्यूक्लियर फिजन में क्या होता है, एक हेवी न्यूक्लियाई, एक हेवी न्यूक्लियस किसमें स्प्लिट हो जाता है, तो लाइटर न्यूक्लियाई में स्प्लिट हो जाता है, और इन दोनों के मास का जो डिफरेंट है, मास का डिफरेंट वो किसमें कन्वर्ट हो जाता है, एनर्जी में कन्वर्ट हो जाता है। और वो एनर्जी कितनी मिलेगी, तो एनर्जी में चेंज किसके इक्वल रहेगा, इसी equation E is equal to M C square से ही मिलेगा कि मास में जितना चेंज हुआ उसी से हमें क्या मिलेगी, एनर्जी मिलेगी। फिर हमने क्या कहा कि अगर लाइटर न्यूक्लियाई है और वो फ्यूज होकर क्या बन गए, एक हेवी न्यूक्लियस बना, तो इन दोनों की एनर्जी में भी जो डिफरेंट रहेगा वो किस फॉर्म में रिलीज होती है, किस फॉर्म में रिलीज होती है, इन दोनों के मासेस में जो डिफरेंट होगा वो किस फॉर्म में रिलीज होगा, एनर्जी के फॉर्म में। तो जो मास में डिफरेंट है उससे कितनी एनर्जी मिलेगी वो भी इस न्यूटन आइंस्टाइन के इक्वेशन से हमें पता चलेगा कि जो डेल ई है वो किसके इक्वल होता है, डेल एम सी स्क्वायर। ये सी स्क्वायर इधर मल्टीप्लाई में है, इधर आकर डिवाइड में आ जाएगा। तो हमारे पास क्या आ गया, del E upon C square किसके इक्वल आ गया, डेल एम के equal, where del M is mass defect, कि मास में कितना डिफेक्ट हुआ, कितना मास कम हो गया। तो जो मास डिफेक्ट है, मास डिफेक्ट अगर हमें निकालना है कि मास में कितना डिफेक्ट हुआ, कितना चेंज हुआ, तो किसके इक्वल रहेगा, E square by E, del E by C square, del E upon C square. Mass defect किसके इक्वल रहेगा, del E upon C square के इक्वल। तो आज के वीडियो में इतना ही, नेक्स्ट वीडियो में हम नेक्स्ट टॉपिक पढ़ेंगे। बाय।